Hello and welcome friends, last की वीडियो में आप लोगों ने देखा कि हमने जाना किस तरह windows के पासवर्ड को हम रिकवर कर सकते हैं। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह बिना लॉगिन किए आप कुछ भी वर्क कर सकते हैं, यानी कि बिना लॉगिन किए कंप्यूटर्स को आप कोई भी फाइल कॉपी कर सकते हैं, कोई भी प्रोग्राम चला सकते हैं। आपको कंप्यूटर को लॉगिन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, यानी कि पासवर्ड चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इनकेस कई बार ऐसा होता है कि अगर हम पासवर्ड चेंज कर दें तो कोई भी पता लगा लेगा कि पासवर्ड चेंज किया गया है। अब यहाँ पे यह है कि बिना पासवर्ड चेंज किए हम पूरे कंप्यूटर में से कुछ भी कहीं से निकाल सकते हैं, तो उसके बारे में अब हम बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे कि मैंने यहाँ पे यूज़र चला रखा है, पहले ही वर्चुअल बॉक्स में मैंने यूज़ किया हुआ है, तो वर्चुअल बॉक्स का आप भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद आप कोई भी पासवर्ड डाल के देखें, यहाँ पे मैंने कुछ भी पासवर्ड डाल दिया यहाँ पे, तो ये दिखा रहा है कि passwrod रॉन्ग है। तो आपको पता ही होगा हमने लास्ट टाइम यूटिलमैन की फ़ाइल को कमांड में चेंज कर दिया था। तो मैंने क्लिक किया विंडो यू की को, और उसके बाद विंडो यू प्रेस करने से जो यूटिलमैन जो ई एक्स सी वाली जो फाइल थी वो, यानी कि कमांड प्रॉम्प्ट जो है वो ओपन हो गया। अब आप यहाँ पे नेट यूज़र करके हमने पासवर्ड चेंज किया था। अब है कि हम पासवर्ड चेंज नहीं कर रहे हैं, तो आप यहाँ एक फ़ाइल का नाम देना है explorer, explorer, explorer dot E X C. तो जैसे ही आप लिखेंगे आप देखेंगे कि जो टास्क बार है स्टार्टिंग वाला वो हमें आसानी से मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ लिखा एक्सप्लोरर डॉट ई एक्स सी और एंटर कर दिया। तो आप देखेंगे नीचे जो स्टार्टिंग बटन है, स्टार्टिंग वाला जो बटन है वो आ चुका है। तो आप यहाँ क्लिक कीजिए और स्टार्ट हो जाएगा कंप्यूटर, यानी कि हमने लॉगिन नहीं किया, बिना लॉगिन किए ही कंप्यूटर जो है वो स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पे आप कोई भी प्रोग्राम चला सकते हैं, जितने भी प्रोग्राम्स हैं आप उन पे जा सकते हैं। प्रोग्राम्स के साथ साथ या बिना लॉगिन किए आप प्रोग्राम तो चला ही पा रहे हैं, आप कंप्यूटर को भी एक्सेस कर सकते हैं। कंप्यूटर के अंदर जो भी फाइल फोल्डर हैं किसी पर भी आप वर्क कर सकते हैं। तो ये बहुत ही बेहतरीन और काफ़ी अच्छा टूल है, मतलब तरीका है कि बिना पासवर्ड को ब्रेक किए ही आप कंप्यूटर से कोई भी चीज़ जान सकते हैं। आप देखिए नोटपैड मैंने लिखा तो नोटपैड की फ़ाइल डायरेक्टली ओपन हो जाएगी। Whatever notepad, M S paint ऐसे छोटे जो प्रोग्राम्स होते हैं उन्हें आप आसानी से चला सकते हैं। इनके अलावा आपको देखो स्टार्ट मेन्यू मिल गया है, माई कंप्यूटर मिल गया है, ओपन सेव क्लोज, मतलब कोई भी फाइल बना के आप कंप्यूटर के अंदर सेव भी कर सकते हैं। तो उसे पता भी नहीं चलेगा कि ना तो पासवर्ड चेंज हुआ ना उसका लॉगिन का कोई सेशन है, और फिर भी कंप्यूटर के अंदर फाइल मिल चुकी है। तो फ्रेंड्स ये कुछ तरीके होते हैं जो कि system हैकिंग के अंदर हम इस्तेमाल करेंगे। अभी तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा और सब एक से एक इंटरेस्टिंग है। आप यहाँ देख सकते हैं कि माई कंप्यूटर वगैरह सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ से भी एक तरीका मैं आपको बताता हूँ कि आप कॉपी कर सकते हैं किसी भी फाइल को। तो जैसे ही मैंने माई कंप्यूटर पे क्लिक किया, सी ड्राइव, और सी ड्राइव के अंदर तो आपको पता है पासवर्ड और मेन फाइल्स भी होती हैं, तो आप कुछ भी यहाँ से ले सकते हैं। तो कोई भी फाइल कॉपी करनी है, लेना है, वो बहुत आसान है। होप सो फ्रेंड्स ये आपकी समझ में आ ही गया होगा।
अब मैं इससे भी और बेहतरीन चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा, एक बहुत ही ऐसे आसान मेथड के बारे में जिससे कि windows का पासवर्ड, अगर आपको एडमिन का पासवर्ड नहीं पता है तो भी हम किस तरह बदलें, चेंज करना वगैरह ये तो बहुत कुछ हो गया। अब अगर आप लॉगिन हैं तब किस तरह से वर्क करेंगे, तो ऐसी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। तो फिर मिलते हैं एक अगले वीडियो में, मैं आपको ये बताने वाला हूँ। Thank you friend, good bye.